मेरा नाम है शिवम और आज का टॉपिक थोड़ा सा अलग होने वाला है इस इस गूइंट टॉपिक जो की बहुत ज्यादा उन पर कैसे चीज़े करनी हैं स्टेकिंग कैसे एक्सचेंज करने हैं टोकन अल अफ दाट मैं आप लोगे साथ शेयर करता आ रहा हूं कुछ दिनों से जिसमें क्विक स्वाप पैंकेक स्वाप यह सब के मैंने वीडियो बनाए इसमें अगर मैं बात करो तो पैंकेक स्वाप क यहां पर मिल रहा था तो यह जो 76% APY हो गया है यह 76% APY मुझे पैंकेक के टोकन में यहां पर मिल रहा है इसका यह मतलब ऐसा है कि मुझे ध्यान देना है कि I am getting अगर मैं 100 डॉलर्स यहां पर वर्थ ऑफ केक टोकन स्टेक करूं तो मुझे जो भी वो APY है वो केक टोकन में वापिस मिल रहा है so 100 डॉलर्स की मानलो केक टोकन 10 डॉलर का था मैंने 10 टोकन लेके स्टेक कर दिये 70% APY था तो मैंको 7 केक टोकन वापिस मिल रहा है ना कि 7 डॉलर या 70 डॉलर समझ रहे हो तो that means कि जो वो APY है वो as a protocol as a crypto project मेरे हाथ में है तो यहाँ फरक क्या पड़ेगा कि मानलो मैंने आपको बोला मैं 100% APY दे रहा हूँ वो 100% APY आ कहां से रहा है अगर मैं मेरा ही टोकन दे रहा हूँ तो यह 100% APY कहां से आएगा यह आता है inflationary reward से usually अगर आप projects देखो उनका tokenomics देखो तो वाँ भी उन्होंने एक ऐसा होता है हमारे 200 million tokens की गिंती होगी उसमें से 50 million token हमने inflationary reward के लिए रखे हैं तो वो क्या गरते हैं वो initially अपना token का कुछ X amount of liquidity public sale में launch करते हैं मानलो 10 million token उन्होंने public sale में launch किये 10 million के बाद उन्होंने 50 million inflation reward रख लिए मतलब अगले काफी साल में जो supply है वो 10 million से बढ़के 50 million हो जाएगी पर उसमें initially धाड़ से market में इतनी सारी supply इंट्रोड्यूस की जाती है तो अगर मैं 10 million launch किये हो सकता है 5.5 million token मैं inflationary reward के नाम पे यहाँ पे market में पहले ही महीने में dump करूं as a company and dump might be the wrong word introduce करूं वो introduce करने का सबसे easy और सबसे सीधा माध्यम या तरीका जो projects के लिए है वो होता है APY तो वो लो क्या करते हैं वो बोलते हैं हमारा project दे रहा है 10,000% APY जिस चीज को लेके आप में से मुझे बहुत सारे लोगों के question आए कि भाई ये तो 70% है ये तो कुछ भी नहीं है ये वाला project धाई लाख परसेंट दे रहा है ये वाला project 10,000% दे रहा है नंबर वान वो बड़े जो APY होते हैं वो पूरा साल continue नहीं होंगे वो एक दिन दो दिन कई तो सिरफ दो गंटा ही रहते हैं सिरफ पर वो नंबर देखके काफी सारे लोग आके stake कर देते हैं और आप नोटिस करना जो 1,000,000,000,000,500,000 APY दे रहा है तो वो उसको offset कैसे करते हैं आप जाओ अपने token को lock करो उसके against आपको APY देना start करते हैं तो वो APY market में immediately introduced नहीं होता है उनके token का price immediately इतना गिरता नहीं है तो इससे hype बढ़ती रहती है token का price बढ़ता रहता है पर जब वो unlock होते है तब वाट लग जाती है तो वो token rewards है वो कहा 108% तक का APY आपको USDC में मिलेगा वहाँ पे Zion token तो कहीं आया है नहीं बीच में correct तो आपके rewards US dollar coin USDC में हैं आपको so does not matter क्योंकि वहाँ पे हम कुछ print नहीं कर रहे हैं पर projects क्या करते है projects print करते हैं अगर मालो यही token reward मुझे Shivam token मैं Bindi coin token निकालू मैं बोलू Bindi coin में आप stake करो आपको 2,000,000% का APY मिलेगा मैं क्या करूँगा यहाँ बटन दबाऊँगा मेरी machine चालू करूँगा Bindi coin print करना start करूँगा और वो मैं आपको बांटता रहूँगा और आप खूश हो देर होगे कि मेरे को इतना token मिल रहे है पर supply में वो जब धिये-दिरे आ रहा है तो price भी गिरेगा तो आपका शायद वो जो आपका 1,000,000,000% आपको APY मिल रहा है उससे actually आपको loss हो रहा हो क्योंकि वो token की value इतनी गिर रही है क्योंकि इतने सारे लोग वो ले रहे है दूसरी चीज जैसा कि मैंने बताया यह बहुत देर तक रहते नहीं है एक साल दो साल इसमें stake क फिरलो ऐसा नहीं होगा इट यूजुली यूजुली वोट हैपन्स इस वीक वन वीक मैक्स मतलब वो ऐसा स्टार्ट करेंगे 1,000,000% APY से दीरे-दीरे करके वो 200-300% फिर अंडर 100% APY पर आके उसको वो कर देते है कैप और यहां पर फिर हमारे जो rewards है यह शायद हफते में खतम हो जाते हैं शायद कुछ दिनों में शायद कई बार तो कुछ घंटों में खतम हो जाते हैं यहां पर मुद्धा यहीं का यहीं रहा जाता है तो यहां जब हम मार्केट में चीज़े देख रहे हैं इसलिए बोलता हूँ कि fundamentals मार्केट के अगर आप समझ गए तो यहां आप से पैसा एंठने की कोशिश कर रहा है या कौन एक utility प्रोवाइड कर रहा है आप खुछ से पता लगा पाओगे आप पता लगा पाओगे कि कौन सा project सिरफ owner के पैसा बनाने के लिए बन रहा है कौन सा project आप भी पैसा बना सको इस हिसाब से बन रहा है तो APY कहां से आता किया and जादा percentage APY का मतलब यह नहीं है कि वो अच्छा है यहाँ पे दूसरा चीज यह भी होता है कि यह जो नए projects हैं जो इतना high APY दे रहे हैं कभी-कभी क्योंकि देखो आप जब smart contract audit करने जाते हो ना तो लाख लाख दो-दो-लाख डॉलर का ना सिर्फ audit होता है ठीक है 300 से 400 लाइन का अगर code है तो इतने इतने में price में वो audit होता है तो कई बार यह लोग audit नहीं करवाते हैं उसके security measures अच्छे नहीं रखते हैं कभी-कभी audit करवाते नहीं है क्योंकि इन्होंने खपला किया हो दा smart contract में शायद आप खरीच सको token बेचना सको ऐसा बहुत हुआ है बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है तो यह चीजे भी हमें यहाँ पे देखनी पड़ती है तो हर नया project जो एक अच्छा APY देता है उसके पीछे हम यहाँ पे भाग नहीं सकते यह market का थोड़ा सा यहाँ पे आपको यह चीज़ समझ में आनी चाहिए टेकनोलोजी कली बहुती ज़्यादा advanced market है अगर हम खुद समझ के advanced नहीं होंगे तो कहीना कहीना हम या तो return मिस कर रहे हैं पैसा हमारा यहाँ पे डूप सकता है तो यह थोड़ा सा चीज़ों का हमें ध्यान रखना है इस हाई APY वाले प्रोजेक्स में अगर आपको यहाँ से कुछ value मिली हो इस वीडियो से जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ अगर आपको मेरे वीडियो से value मिलती है तो एक तो आप like burn पे मुक्का मार सकते हो अगर आप थोड़ा blockchain के बारे में depth में सीखना चाहते हो तो Udemy पे मेरा course है जो आपको blockchain कैसे काम करती है क्या होता है वो सब चीज़े बताएगा वो आप course का description में दिया link है वहाँ से आप join कर सकते हो हिंदी में है course काफी सारे लोगों ने question पूछा है हिंदी course है टेकनिकल नॉलेज नहीं आती तो भी आप वो course beginners के लिए है बिल्कुल beginners के लिए दूसरा like button पे मुक्का जरूर मारे अगर आप channel पे नहीं है तो जाने के पहले subscribe जरूर कर दे आपके अगर कोई ऐसे interesting questions है जो शायद आपको जिनका answer नहीं मिल पा रहा है आपको लगता है because मैं इस industry में actually काम भी कर रहा हूँ मैं शायद better answer कर पाऊँ आपके लिए from experience I would love to hear that question तो आप वो comment में छोड़ सकते हैं नहीं तो twitter पे tweet कर सकते हैं नहीं तो instagram का किसी post के comment में छोड़ सकते हैं जो भी करें publicly मुझे आप वो question पूछे तो और भी लोग आपकी मदद उसमें कर पाएंगे that's it guys ये था आज का video hope ये अच्छा लगाओ मैं आप लोग मिलो अगले video में तब तक के लिए guys बाई